मॉर्निंग बच्चों, आपके हिंदी साहित्य के पाठ छः पार नज़र के पढ़ेंगे, है ना? इसके जो लेखक है जयंत विष्णु नार्लिकर हैं, है ना? और इन्होंने मराठी से अनुवाद करा था इसको, किसने करा है? रेखा देश पांडे ने, ठीक है? और आपकी जो ये कहानी है, मैंने कहा कि ये एक मंगल ग्रह ग्रह पर रहने वाले लोगों की कहानी है है ना? यह एक काल्पनिक कहानी है, ठीक है? तो वहाँ एक सुरंगनुमा रास्ता था। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुँचा सुरंग में। फिर क्या हुआ, है ना? तो ये कहानी मैंने कहा था कि मंगल ग्रह की है और वहाँ पर वो लोग जब आ, पहले क्या था उसमें आम जैसे धरती पर है आपका जनजीवन, वैसे ही मंगल ग्रह पर आम आम जनजीवन हुआ करता था, है ना? फिर उन्होंने कहा कि धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन होने लगा, जिससे सूरज में परिवर्तन हुआ और वहाँ का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया, है ना? जिससे पेड़ पौधे जब नष्ट हो गए तो वहाँ सांस लेने में दिक्कत होती थी, तो वो लोग कहाँ रहते थे? धरती के नीचे, ठीक है? तो उसकी वहाँ पर इसे कहानी बनाई हुई उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि एक सुरंगनुमा रास्ता था और जो आम आदमी था, जो वहाँ के जो आम जनता थी, उनके लिए उस रास्ते से होकर जाने की सख्त मनाही थी। लेकिन छोटू ने एक दिन क्या करा, अपने पापा का जो सिक्योरिटी पास होता है वहाँ जाने के लिए अंदर, है ना, और उसको उसे चुराया और वहाँ से कहाँ पहुँच गया वो सुरंग के अंदर। छोटू, कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ मत जाया करो, फिर पापा क्यों जाते हैं उस तरफ रोज़ रोज़, है ना? और तो उसके एक मम्मी ने कहा कि आपने क्या करा कि आप छोटू को कहा कि तुम कितनी बार मना करा है कि आपको सुरंग में मत जाया करो, वहाँ पर क्यों जाते हो? तो उसने फिर छोटू ने कहा कि पापा क्यों जाते हैं उस तरफ रोज़ रोज़, पापा को काम पर जाना होता है। तो उसकी मम्मी ने जवाब दिया कि आपके पापा को कहाँ जाना होता है, काम पर जाना होता है। रोज़ाना यही वार्तालाप हुआ करता था छोटू की माँ और छोटू के बीच। उस तरफ एक सुरंगनुमा रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए काम पर जाया करते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते पर जाने की मनाही थी। तो उन्होंने कहा कि रोज़ जो है तो उसकी मम्मी मम्मी और जो छोटू था उन दोनों पे रोज़ इसी बात पर क्या होती थी, बातचीत होती रहती थी। तो उसकी मम्मी इसको मना करती थी कि आप वहाँ पे सुरंग में जाने की जिद मत किया करो। तो कहता था कि पापा क्यों नहीं जाते हैं? तो उन्होंने कहा कि पापा को तो काम पे जाना होता है, है ना। तो उसने कहा कि वो जो सुरंग है केवल खास लोगों के लिए है और जो आम जनता है उसको वहाँ पर जाने की सख्त मनाही है। चंद चुनिंदा लोगों को ही इस सुरंगनुमा रास्ते का इस्तेमाल कर सकते थे और छोटू के पापा इन्हीं चुनिंदा लोगों में से थे। तो जो सुरंग में जाने तक चुनिंदा कुछ कुछ ही लोगों को उस सुरंग में जाने की जो थी अनुमति थी, है ना। और उनमें से कहते छोटे के पापा एक थे।
आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर पर ही आराम फरमा फरमा रहे थे। नज़र बचाकर चोरी छिपे छोटू ने पापा का सिक्योरिटी पास हथिया ही लिया और चल दिया उस सुरंग की तरफ़, है ना। तो एक दिन छुट्टी रही होगी तो छोटू के पापा घर पर थे और छोटू ने अपने पापा का जो सिक्योरिटी पास है उसे पापा के उससे निकाला जेब से और वहाँ से चल दिया कहाँ, सुरंग की तरफ़। वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी ही ज़मीन के नीचे बसी थी। मैंने बताया था ना आपको कि वो लोग कहाँ रहते थे, ज़मीन के नीचे ही रहते थे। यह जो सुरंगनुमा रास्ता था, अंदर दिए जल रहे थे और प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ता था। और वो जो सुरंग थी वो बंद थी, तो वो किससे बंद थी, दरवाजे से बंद थी। और उसी दरवाजे को खोलने के लिए उसको क्या चाहिए था, सिक्योरिटी पास चाहिए होता था। दरवाजे में एक खांचा बना हुआ था, मतलब एक छेद बना हुआ था। छोटू ने खांचे में कार्ड डाला। देखा ना आपने कभी वो डालते ना आप लोग अपना एटीएम कार्ड, उसी तरह से है ना, उसमें खांचे में अपना कार्ड डाला, तुरंत दरवाज़ा खुल गया। और जैसे अपने पापा का सिक्योरिटी पास डाला उसने उसके अंदर, और वो दरवाज़ा खुल गया। छोटू ने सुरंग में प्रवेश किया। अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुँचा था, उसने उठा लिया। कार्ड उठा, उठाते ही दरवाज़ा बंद हुआ। छोटू ने चारों तरफ़ नज़र दौड़ाई। सुरंगनुमा वह रास्ता ऊपर की तरफ़ जाता था, यानी ज़मीन के ऊपर का सफ़र कर आने का मौका मिल गया था, है ना। और उसने कहा कि जब छोटू अंदर पहुँचा, उसने कार्ड डाला, दरवाज़ा खुला, फिर वो दूसरी तरफ़ से कार्ड वापस आ गया, उसने कार्ड उठाया और जैसे उस कार्ड उठाया वो दरवाज़ा बंद हो गया। जब उसने देखा कि उस नज़र दौड़ाई तो कहाँ जा रही थी, वह सुरंगनुमा रास्ता कहाँ जा रहा था, मतलब ऊपर ज़मीन पर खुलता था, है ना। तो उसे मौका मिल गया था कि आज मैं ज़मीन के मतलब बाहर ज़मीन पर जाने का मौका उसे मिल गया था। मगर कहाँ, मौका हाथ लगते ही फिसल गया। सुरंग में जगह जगह लगाए निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी, है ना। उसे मालूम नहीं था कि जगह जगह उन्होंने कैमराज लगाए हैं, है ना, और जो अंदर कोई घुसता था तो उन्हें पता चल जाता था। मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षक यंत्र यंत्र में संदेहास्पद स्थिति दर्शाने वाली हरकत हुई। उन्होंने कहा जैसे ही उस पहले वाले यंत्र में आया तो उसमें लगा कि उन्हें कि कोई आ, मतलब आ, दिखाया उसने कि कोई अलर्ट कर दिया उन लोगों को कि कोई अंदर आ गया है। इतने में छोटे कद का व्यक्ति सुरंग में कैसे आया, तो उन्हें संदेह हुआ। कंप्यूटर ने बताया कि कोई बहुत छोटे से कद का व्यक्ति अंदर आ गया है, है ना। दूसरे निरीक्षक यंत्र ने तुरंत छोटू की तस्वीर खींच ली। किसी एक नियंत्रण केंद्र में इस तस्वीर की जांच की गई और खतरे की सूचना दी गई। और जैसे ही उसने, मैंने कहा ना कि वो कैमरे ने उसकी फ़ोटो खींची छोटू की छोटू की और दूसरे केंद्र को भेजा और उस तस्वीर की जांच की गई और सारी जो वहाँ पे अलार्म लगे थे, खतरे के जो घंटियाँ लगी थी, उनकी सूचना सारी जगह बजने लगी घंटियाँ। इन सारी गतिविधियों से अनजान छोटू आगे बढ़ रहा था और छोटू को ये नहीं पता था कि वो उसकी सारी जो जानकारियाँ हैं उसको उनको मिल चुकी है। तभी जाने कहाँ से सिपा, सिपाही दौड़ते चले आए। छोटू को पकड़कर वापस घर छोड़ आए, है ना। और जैसे उन्हें पता चला तो उन्होंने वो सुरंग के अंदर आए वो लोग और उन्होंने छोटू को पकड़ लिया और वो पहचान गए कि उनका बेटा है और, और उनको छोटू को कहाँ छोड़ कर आ गए, वो घर पर छोड़ आए। घर पर छोटू का इंतज़ार कर रही थी कौन? माँ घर पर छोटू का इंतज़ार कर रही थी। बस अब छोटू की खैरियत ना थी। छोटू के पापा ना होते तो छोटू का बचना मुश्किल था। और जैसे उनको छोड़ के आया, उसकी मम्मी इंतज़ार कर रही थी उसकी छोटू कहाँ चला गया। और जब उन्हें पता चला तो उसकी मम्मी को बहुत गुस्सा आया और वो तो शुक्र कि उस दिन उसके पापा की छुट्टी थी तो उसके पापा ने छोटू को बचा लिया। छोड़ो भी, मैं इसे समझा दूंगा सब, फिर वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। तो उसके पापा ने उसकी मम्मी को बोला कि आप इस पर इतना गुस्सा मत करो, मैं इसको समझा दूंगा, वो फिर इस तरह की कोई गलती नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। बोले, छोटू मैं जहाँ काम करता हूँ ना, वह क्षेत्र ज़मीन से ऊपर है, आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में जी ही नहीं सकता है। आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में नहीं जी सकता, है ना। तो फिर आप कैसे जाते हैं वहाँ? छोटू का सवाल लाजमी था। तो उन्होंने कहा कि उसके पापा ने फिर छोटू को समझाना स्टार्ट करा। उन्होंने बताया उन्हें कि वह क्षेत्र कहाँ है, हमारे क्षेत्र से ज़मीन के ऊपर का क्षेत्र है, है ना। और वहाँ पर आपका जो वहाँ का जो माहौल है, जो वातावरण है, वहाँ पर आम आदमी जी नहीं सकता, है ना। तो उसमें छोटू ने कहा कि आप कैसे जाते हैं? छोटू ने सवाल पूछा कि आप कैसे रहते हो वहाँ पर? मैं वहाँ एक ख़ास किस्म का स्पेस सूट पहनकर जाता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं एक तरह का ख़ास किस्म का एक स्पेस सूट, जो आपने देखा ना स्पेस वाले पहन के जाते हैं, स्पेस सूट पहनकर जाता हूँ, वो पहन कर जाता हूँ, है ना। इससे स्पेस सूट से मुझे ऑक्सीजन मिलता है, मतलब वो जो स्पेस सूट है उसको वातावरण से बचाता है, है ना, और ऑक्सीजन मिलता है जिससे मैं सांस ले सकता हूँ। उसने कहा उसमें ऑक्सीजन का सारा, मतलब ऑक्सीजन भी रखे होते हैं, सिलेंडर वगैरह सब कुछ, तो उससे ऑक्सीजन मिलता है और मैं उससे सांस लेता हूँ। इस इसी स्पेस सूट सूट की वजह से बाहर बाहर की ठंड में ठंड से मैं अपने आप को बचा सकता हूँ। खास किस्म के जूतों की वजह से ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन होता है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए हमें एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है। तो उसके पापा ने बताया कि वहाँ का वातावरण कैसा हो गया, ठंडा हो गया, जिससे मैं अपने आप को उस सूट की वजह से, स्पेस सूट की वजह से बचा लेता हूँ, है ना। और उसी की खास किस्म के मुझे जूते मिलते हैं जिससे मैं चलता हूँ, है ना, वरना मैं बिना उनके चल नहीं सकता था। ज़मीन के ऊपर चलने के लिए हमें एक और चलने के लिए भी उनको वहाँ पे क्या दिया जाता था, प्रशिक्षण दिया जाता था। छोटू सुन रहा था। पापा पापा आगे बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग ज़मीन के ऊपर रहते थे। तो उसके पापा ने उनको वहाँ की स्टोरी बतानी स्टार्ट करी। उन्होंने कहा कि एक समय था कि मंगल ग्रह के ऊपर सभी लोग ज़मीन के ऊपर ही रहते थे, है ना, बगैर किसी तरह के यंत्रों की मदद के। मतलब हमें किसी भी जैसे कपड़े में स्पेस सूट पहनते हैं, इन, इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी, है ना, किसी भी यंत्र की मदद के बगैर रह सकते थे, है ना। किसी खास किस्म की पोशाक पोशाक के हमारे पुरखे ज़मीन के ऊपर ही रहा करते थे। उन्होंने कहा कि हमें किसी मतलब इतना वातावरण सही था कि हम लोगों को किसी खास किस्म का जो कपड़े हैं वो नहीं पहनने पड़ते थे और हमारे पूर्वज जो हमारे आपके दादा परदादा थे वो ज़मीन के ऊपर ही रहा करते थे, बगैर किसी तरह के यंत्र की मदद से, है ना। और लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा। फिर उन्होंने बताया कि फिर धीरे धीरे क्या हुआ, परिवर्तन आने लगा। कई तरह के जीव धरती पर रहा करते थे। उन्होंने कहा कि हमारी धरती भी बहुत सुख शांति थी और कई तरह के जीव जंतु वहाँ पर रहा करते थे। एक के बाद एक सब मरने लगे। उन्होंने कहा कि धीरे धीरे क्या हुआ, एक के बाद एक सब आ, क्या हो गया, मरने लगे जब वातावरण परिवर्तन हुआ। इस परिवर्तन की जड़ में जड़ में था सूरज में हुआ परिवर्तन। उन्होंने बताया कि वहाँ किस वजह से हुआ परिवर्तन, जो सूरज में परिवर्तन हुआ उसकी वजह से। सूरज से हमें रोशनी मिलती है। उन्होंने कहा कि सूरज की से हमें रोशनी मिलती है, उष्णता मिलती है, है ना, गर्मी मिलती है। इन्हीं तत्वों से जीवों का पोषण होता है और इसी की वजह से, सूरज की वजह से हम लोगों का हमें पोषण मिलता है और जिससे हम लोग जीते हैं। सूरज में परिवर्तन होते ही यहाँ का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। उन्होंने कहा जैसे ही सूरज में परिवर्तन हुआ तो प्राकृतिक संतुलन भी बिगड़ गया। प्रकृति के बदलते हुए रूप का सामना करने में यहाँ के जो पशु पक्षी थे, पेड़ पौधे थे, अन्य जीव असक्षम साबित हुए। केवल हमारे पूर्वजों ने इस स्थिति का सामना किया। उन्होंने कहा कि भाई केवल जो जीव जंतु थे वो तो बेचारे मर गए, लेकिन केवल जो उनके पूर्वज थे उन लोगों ने इसको अपने आप को मतलब इतना डेवलप करा कि धरती धरती के नीचे मतलब ऑक्सीजन लगा लोगों के वहाँ पर रहने के लिए अपने आप को बना लिया, है ना। तो आपको उन्होंने क्या कहा कि जैसे उन्होंने कहा कि जैसे सूरज में परिवर्तन हुआ, है ना, आपको यदि हमारे सूरज यदि यहाँ पर भी हमारी धरती पर भी यदि सूरज में कोई परिवर्तन होता है, यदि वो धूप नहीं मिलती है हम लोगों को, तो क्या हम लोग जीवित रह सकते हैं? बताओ। नहीं ना, क्योंकि यदि सूरज क्या है, सूरज देते हैं हमें गर्मी मिलती है, उष्णता मिलती है, है ना। पेड़ पौधे क्या करते हैं, सूर्य की ऊर्जा में अपना खाना बनाते हैं ना, है ना। यदि अब उन्हें सूरज की रोशनी नहीं मिलेगी, गर्मी नहीं मिलेगी तो खाना कैसे बनाएंगे, फिर पेड़ पौधे मर जाएंगे। पेड़ पौधे मरेंगे तो फिर क्या होगा, जीव जंतु मरेंगे। जब जीव जंतु पेड़ पौधे सब मर जाएंगे तो हम लोग भी कैसे जीवित रहेंगे। तो इस वजह से भी उन लोगों का मंगल ग्रह में सारा परिवर्तन हुआ और वहाँ पर जो जीव जंतु थे, पेड़ पौधे थे, सब कुछ खत्म हो गया। अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के जो नीचे अपना घर बना लिया। ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य शक्ति, सूरज की रोशनी और गर्म गर्मी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं, है ना। उन्होंने फिर उनको समझाया अपने छोटू को कि किस तरह से वो सूरज की गर्मी का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्हीं यंत्रों के सहारे हम यहाँ ज़मीन के नीचे रह रहे हैं, है ना। यंत्र सुचारू रूप से चलते रहे, इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी पड़ती है। मुझे जै मुझे जैसे कुछ चुनिंदा लोग इन्हीं यंत्रों का ध्यान रखते हैं। तो उन्होंने बताया कि उनको यंत्रों की जो देखभाल है, उस देखभाल के लिए हम जो कुछ चुनिंदा लोग इसकी देखभाल करते हैं। बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा। फिर छोटू ने अपने पापा को बोला कि ये तो बहुत अच्छा काम लग रहा है, मैं बड़ा होऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा। छोटू ने अपनी मंशा जाहिर की, बिल्कुल, मगर उसके लिए खूब पढ़ना होगा।
माँ और पापा की बात सुननी होगी, माँ ने कहा, है ना। उन्होंने कहा आपको कुछ पढ़ना पड़ेगा तभी बनवा पाओगे आप स्पेस यात्री। तो उन्होंने कहा कि आपको खूब पढ़ना होगा और मम्मी पापा की बात माननी होगी। दूसरे दिन छोटू के पापा काम पर चले गए। देखा तो कंट्रोल रूम का वातावरण बदला बदला सा था। शिफ्ट खत्म कर घर जा रहे स्टाफ के प्रमुख ने टीवी स्क्रीन की तरफ इशारा किया। स्क्रीन पर एक बिंदु झलक रहा था। वह बताने लगा, यह यह कोई अडिग यह यह कोई आसमान का तारा नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर से पता चल रहा है कि यह अपनी जगह अडिग नहीं है। पिछले कुछ घंटों के दौरान इसने अपनी जगह बदली है। कंप्यूटर के अनुसार यह हमारी धरती की तरफ बढ़ता चला आ रहा है, है ना। जब उसके पापा अगले दिन ड्यूटी पे गए तो वहाँ का जो दूसरा स्टाफ था उसने बताया, वो मतलब उसके पापा की जगह उसकी स्टाफ की जगह गए थे, तो वो स्टाफ घर जा रहा था। घर जाने से पहले उन्होंने उसको बोला, उनके पापा को, कि मुझे ऐसे लग रहा है कि कोई ये स्क्रीन पे जो एक बिंदु झलक रहा है तो ये कोई मुझे, है ना, तो यह कोई आसमान का तारा नहीं है, है ना। कंप्यूटर से लग रहा है कि ये अपनी जगह पर स्थिर नहीं है, मतलब जगह जगह वो चल रहा है, है ना। इस इस कई घंटों के दौरान भी इसने अपनी जगह बदली है और यह हमारी धरती की तरफ, मतलब हमारी जो उनकी जो अपनी मंगल ग्रह था उसकी तरफ बढ़ता चला आ रहा है। अंतरिक्ष यान तो नहीं है, छोटू के पापा ने अपना संदेह प्रकट किया। उन्होंने कहा कोई अंतरिक्ष यान तो नहीं होगा, संदेह हमें भी है, आप अब इस पर बराबर ध्यान रखिएगा। छोटू के पापा सोच में डूब गए और उसने इतना बताया कि आप इस पर बराबर ध्यान रखिएगा और वो चला गया। छोटू के पापा किसमें सोच में डूब गए, क्या सचमुच अंतरिक्ष यान होगा, कहाँ से आ रहा होगा, सौरमंडल में हमारी धरती के अलावा और कौन से ग्रह पर जीवों का अस्तित्व होगा। फिर वो सोचने लगे कि हमारे इस मंगल ग्रह के अलावा और भी कहाँ पर कोई जीव रहते होंगे, कहाँ से आ रहा होगा, कैसे हो सकता है, और अगर होगा भी तो क्या इतनी प्रगति कर चुका होगा कि अंतरिक्ष यान छोड़ सके। फिर उन्हें लगा कि क्या इस मतलब हमारे अलावा और भी कोई जगह होगी जहाँ पर इतनी प्रगति करके उसने अंतरिक्ष यान को हमारे मतलब ग्रह पर छोड़ सके। वैसे तो हमारे पूर्वजों ने भी अंतरिक्ष यानों उपग्रहों का प्रयोग किया था, मगर अब हमारे लिए यह असंभव है। उसके लिए आवश्यक मात्रा में ऊर्जा तो हो। काश इस नए मेहमान को नज़दीक से देखा जा सकता। हाँ, अगर वह इसी तरफ आ रहा होगा तब तो यह संभव हो सकेगा। उसके पापा सोचते रहे मन में कि काश हमारे पूर्वज ने पहले बनाते थे, लेकिन अब तो बहुत संभव नहीं है हम लोगों को यहाँ पर बनाना, है ना, क्योंकि वो धरती के नीचे रहते थे। और उन्होंने कहा कि यहाँ पर उसके लिए आवश्यक ऊर्जा भी तो नहीं है। उसने कहा कि काश इस जो आ रहा है यान तो उसको हम नज़दीक से देख पाते हैं, है ना। अब अंतरिक्ष यान में से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकलता है, है ना, और हर पल उसकी लंबाई बढ़ती जा रही थी। और उसने कहा जैसे वो अंतरिक्ष यान वहाँ पे उतरा और एक लंबा सा हाथ था, हाथ निकला, यांत्रिक हाथ निकला बाहर और उसकी लंबाई बढ़ती जा रही थी। छोटू के पापा ने अवलोकन जारी रखा, मतलब अपने उसको ध्यान से वो देखते रहे। कॉलोनी की कॉलोनी की प्रबंधन समिति की सभा बुलाई गई। अध्यक्ष भाषण दे रहे थे। हाल ही में मिली जानकारी से पता चलता है कि दो अंतरिक्ष यान हमारे मंगल ग्रह की तरफ़ बढ़ते चले आ रहे हैं। इनमें से एक अंतरिक्ष यान हमारे गिर्द चक्कर काट रहा है। कंप्यूटर के अनुसार ये अंतरिक्ष यान नज़दीकी के, नज़दीक के ही किसी ग्रह से छोड़े गए हैं। ऐसी हालत में हमें क्या करना चाहिए, इसकी कोई सुनिश्चित योजना बनानी ज़रूरी है। नंबर एक, आपका क्या ख्याल है है ना? और उन्होंने फिर सभा बुलाई, इसमें उन्होंने वो करा, निष्कर्ष निकाला कि हम लोग इस यान को किस तरह से देखें और उन्होंने सुनिश्चित किया कि अब इसके लिए हमें कोई एक सुनिश्चित योजना बनानी पड़ेगी, है ना? तो उन्होंने जो वहाँ पे जो काम करते थे उन लोगों को नंबर नंबर में से बुलाया करते थे। तो उन्होंने कहा नंबर एक आपका क्या ख्याल है है ना? कॉलोनी की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी किस पर थी? नंबर एक पर थी, है ना? फिर उन्होंने अपने कागज़ को समेटते हुए उन्होंने बोलना प्रारंभ किया। उन्होंने कहा कि इन तीनों अंतरिक्ष यान जो है है ना, जलाकर खाक करने की जो क्षमता है हम लोगों के अंदर है, ठीक है। तो मगर इससे कोई हमें जानकारी हासिल नहीं होगी। यदि हम अंतरिक्ष यान को ख़राब कर देते तो हमें कोई जानकारी प्राप्त नहीं होगी, है ना। अंत अंतरिक्ष यान बेकार कर ज़मीन पर उतारने को मजबूर कर देने वाले हमारे यंत्र हमारे पास नहीं है, है ना। मतलब उसको बेकार करने वाले जो यंत्र हमारे पास नहीं है, मतलब हम ज़मीन पर उतरने के लिए मजबूर कर देंगे, लेकिन ऐसे यंत्र हमारे पास नहीं है। हालाँकि अगर यह ये अंतरिक्ष यान खुद ब खुद ज़मीन पर उतरते हैं तो उन्हें बेकार कर देने की क्षमता हमें अवश्य है। उन्होंने कहा यदि अपना आप उतरते हैं तो उन्हें हम बेकार कर सकते हैं। मेरी जानकारी के अनुसार इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ यंत्र हैं, किसी तरह के जीव इनमें सवार नहीं है। उसने कहा कि मुझे लगता है कि इसमें कोई जीव नहीं है, केवल अपना भी वो यान है और यंत्रों के सहारे चल रहे हैं और इन पे कोई भी जीव मतलब जीवित मनुष्य या कोई भी जीवित चीज़ नहीं है। नंबर एक की बात सही लगती है। नंबर दो एक वैज्ञानिक थे, है ना, और उसने नंबर उन्होंने कहा नंबर दो जो वैज्ञानिक थे उन्होंने कहा नंबर एक की बात हमें सही लगती है। हालाँकि यंत्रों को बेकार कर देने बेकार कर देने में भी खतरा है। इनके बेकार होते ही दूसरे ग्रह के लोग हमारे बारे में जान जाएँगे, इसलिए मेरी राय में हमें सिर्फ अवलोकन करते रहना चाहिए। उन्होंने कहा यदि हम उसको बेकार करते हैं तो दूसरे ग्रह के जो जो वहाँ से भेज रहे होंगे उनको पता चल जाएगा कि किसने बेकार करा, तो उन्हें समझ में आ जाएगा कि मंगल पर लोग जीवित हैं या कोई लोग रहते हैं। जहाँ तक हो सके जहाँ तक हो सके अपने अस्तित्व को छिपा ही रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जिन लोगों ने अंतरिक्ष यान भेजे हैं वे कल को इनसे भी बड़े सक्षम अंतरिक्ष यान यहाँ पर भेजें। हमें यहाँ का प्रबंध कुछ इस तरह से रखना चाहिए जिससे इन यंत्रों को यह गलतफहमी हो कि इस ज़मीन पर कोई भी चीज़ इतनी महत्वपूर्ण नहीं है कि जिससे वे लाभ उठा सके। अध्यक्ष महोदय से मैं यह दर, दरख्वास्त करता हूँ कि इस तरह का प्रबंध हमारे यहाँ किया जाए। नंबर तीन, सामाजिक व्यवस्था का काम देखते थे, है ना। फिर उनकी बात के जवाब में अध्यक्ष कुछ बोलने ही जा रहे थे कि फ़ोन की घंटी बजी। अध्यक्ष ने चोंगा उठाया। एक मिनट बाद सभी, एक मिनट बाद सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, भाइयों, अंतरिक्ष यान का क्रमांक एक हमारी ज़मीन पर उतर चुका है। उन्होंने कहा कि एक अंतरिक्ष यान है हमारी ज़मीन पर, मतलब मंगल ग्रह पर उतर गया है, ठीक है। तो वह उन्होंने कहा कि वह दिन छोटू के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण दिन था। पापा उसे कंट्रोल रूम ले गए थे। यहाँ से अंतरिक्ष यान का क्रमांक एक पर एक साफ नज़र आ रहा था। उन्होंने कहा कि जहाँ पे कंट्रोल रूम था उनका, तो उसके पापा उसको वहाँ पर ले गए, तो वहाँ से उनका जो अंतरिक्ष यान था वो साफ नज़र आ रहा था। कैसा अजीब लग रहा है यहाँ, इसके अंदर क्या होगा पापा? छोटू ने पूछा। अभी नहीं बताया जा सकता, दूर से ही उसका निरीक्षण जारी है। उसे बराबर, उस पर बराबर हमारा ध्यान है और उसके हर अंग पर हमारा नियंत्रण है। उन्होंने कहा कि जो छोटू ने कहा पापा कितना अजीब सा दिखाई दे रहा है, तो उसके पापा ने कहा कि इस पर जो अंतरिक्ष यान आया है उस पर हमारा हम लोग उस पर हर पर नज़र रखे हुए हैं, ठीक है, और आ, हर पल नज़र रखे हैं। वक्त आने पर हम अगला कदम उठाएंगे। जब हम देखेंगे कि वो कोई नुकसान पहुंचा रहे हैं तब हम अगला कदम उठाएंगे। छोटू के पापा ने बताया। उन्होंने छोटू को एक कौंसल दिखाया जिस पर कई बटन थे, है ना। एक वहाँ पे कौंसल पैनल रखा था जिस पर कई सारे बटन थे, है ना। अब अंतरिक्ष यान में से एक यांत्रिक हार हाथ बाहर निकला, मतलब एक नकली सा जो यंत्रों की सहायता से बना हुआ हाथ होता है वो बाहर निकला। हर पल उसकी लंबाई बढ़ती जा रही थी, है ना। वह शायद ज़मीन तक पहुंचकर मिट्टी उकेर लेना चाहता था। उसने कहा कि वो जो नकली हाथ था, मतलब यंत्रों से बना हुआ जो हाथ था, वो ज़मीन की उस मंगल ग्रह की जो मिट्टी था वो लेना चाहता था। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, है ना। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। अंतरिक्ष यान की इस हरकत को ध्यान से देख रहे थे, सिवा एक के, उनका ध्यान कहीं और ही था। और सबने कहा, सब उसको स्क्रीन पर देख रहे थे कि अंतरिक्ष यान क्या कर रहा है, है ना। लेकिन एक का ध्यान का कहीं और था। किसका? छोटू का सारा ध्यान था कौंसल पैनल पर। उसका जो छोटू जो बटन दिखाई दिए छोटू का सारा ध्यान उन बटनों के ऊपर था। कौंसल का एक बटन दबाने की अपनी इच्छा को वह रोक नहीं पाया। और उसने कहा कि जो वहाँ पर बटन थे तो छोटू का मन करा कि मैं एक बटन दबा दूँ। वह लाल लाल बटन उसे बरबस अपनी तरफ खींच रहा था। एक लाल रंग का बटन रहा होगा उस पर और वो छोटू को अपनी तरफ खींच रहा था। उसका मन कर रहा था बस अभी इसको जाकर दबा दूँ। और सहसा खतरे की घंटी बजी। सबकी निगाहें कौंसल की तरफ मुड़ी। पापा ने छोटू को अपनी तरफ खींचते हुए एक झापड़ रसीद कर दिया और लाल बटन को पूर्व स्थिति में ला रखा। और जैसे ही छोटू ने बटन दबाया तो सबका ध्यान उस पर चला गया और छोटू, उसके पापा ने देखा कि छोटू ने वो बटन दबा दिया। उसके पापा ने उसको अपनी तरफ़ लिया और एक ज़ोर से थप्पड़ उसकी गाल पर रसीद कर दिया, मार दिया, है ना। मगर उस तरफ़ अब अंतरिक्ष यान के उस यांत्रिक हाथ की हरकत सहसा रुक गई थी, यंत्र बेकार हो गया था, है ना। और इतने में क्या हुआ कि यांत्रिक हाथ का जो है हाथ बेकार हो गया था। उधर पृथ्वी पर national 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 aero aeronautics and space administration NASA द्वारा वक्तव्य ने सबका ध्यान अपनी तरफ़ आकर्षित कर लिया, है ना। और उन्होंने कहा कि वो जो नासा के द्वारा भेजा गया हुआ था पृथ्वी से, और वो उनका ध्यान उनकी तरफ़ आकर्षित कर लिया। मंगल की धरती पर उतरा हुआ अंतरिक्ष यान वाइकिंग अपना निर्धारित कार्य कर रहा है। हालाँकि किसी अज्ञात कारणवश अंतरिक्ष यान का यांत्रिक हाथ बेकार हो गया। वहाँ धरती पर फिर उन लोगों की बातचीत हुई कि हमारा मंगल ग्रह पर जो उतरा हुआ यान है वो वाइकिंग अपना काम कर रहा है है ना। और किसी, हालाँकि किसी अज्ञात कारणवश उसका जो हाथ है वो काम बेकार हो गया है। नासा के तकनीशियन इस बारे में जाँच कर रहे हैं तथा तथा इस यंत्र, यांत्रिक हाथ को दुरुस्त करने का प्रयास जारी है। और वापस में बात कर रहे थे नीचे धरती पर बैठकर नासा के जो लोग थे उन्होंने कहा इस हाथ को हम ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके कुछ ही दिनों बाद पृथ्वी के सभी प्रमुख अखबारों में छपा, है ना। नासा के तकनीशियनों को रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग को दुरुस्त करने करने में सफलता मिली है। यांत्रिक हाथ ने अब मंगल की मिट्टी के विभिन्न नमूने इकट्ठे करने का काम आरंभ कर दिया है। उन्होंने कहा कि उसका हाथ को हम लोगों ने ठीक कर दिया है, वाइकिंग के जो था गया हुआ अंतरिक्ष यान, और उसके हाथ को ठीक कर दिया। उसने मंगल की मिट्टी के नमूने जो इकट्ठे करने प्रारंभ कर दिए हैं। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की इस मिट्टी का अध्ययन करने के लिए बड़े उत्सुक थे। उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी के अध्ययन से इस बात का पता लगाया जा सकता है कि क्या मंगल ग्रह पर भी पृथ्वी की तरह जीव सृष्टि का अस्तित्व है। यह प्रश्न आज भी एक रहस्य है। तो उन्होंने कहा कि मंगल के पृथ्वी के जो लोग हैं अभी भी वो इस मिट्टी से, मंगल की मिट्टी से का अध्ययन करने के लिए बड़े उत्सुक हो रहे थे कि उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी से पता चल जाएगा कि मंगल ग्रह पर भी पृथ्वी की तरह क्या जीव जंतु वहाँ रहते हैं, अस्तित्व है। पर यह प्रश्न आज भी एक रहस्य है। आपके लघु प्रश्न उत्तर में, है ना, आपकी बुक का है ये। पहला तो इसमें है छोटू का परिवार कहाँ रहता था? आपको मैंने पढ़ाया था ना अभी, छोटू का परिवार मंगल ग्रह पर ज़मीन के नीचे एक कॉलोनी में रहता था। फिर दूसरा प्रश्न इसमें, छोटू को सुरंग में जाने की इजाज़त क्यों नहीं थी? पाठ के आधार पर लिखो। छोटू या किसी भी आम आदमी को सुरंग में जाने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि उस सुरंग में ज़मीन पर जाने का रास्ता था। इस सुरंग में अनेक यंत्र लगे थे जो अति संवेदनशील थे, जहाँ जाने के लिए खास किस्म का सूट पहनना पड़ता था, इसलिए छोटू को सुरंग में जाने की इजाज़त नहीं थी।
कंट्रोल रूम में जाकर छोटू ने क्या देखा और वहाँ उसने क्या हरकत की? कंट्रोल रूम में जाकर छोटू ने देखा कि सब लोग मंगल पर उतरे यान से परेशान थे। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रहे यान की इस हरकत को ध्यान से देख रहे थे। तब छोटू का सारा ध्यान कौंसल पैनल पर लगे लाल बटन पर था। वह अपनी इच्छा को रोक नहीं पाया और उसने बटन दबा दिया। इस कहानी के अनुसार मंगल ग्रह पर कभी आम जनजीवन हुआ करता था, वह सब नष्ट कैसे हो गए, इसे लिखो, है ना। तो उन्होंने कहा मंगल, मैंने भी आपको पढ़ के बताया था ना, मंगल ग्रह पर कभी आम जनजीवन हुआ करता था, लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन होने लगा। सूरज में परिवर्तन होते ही वहाँ का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। प्रकृति के बदले हुए इस रूप का सामना करने में यहाँ के जो पशु पक्षी थे, पेड़ पौधे थे, वह अन्य जीव थे, वो क्या थे, असक्षम साबित हुए, है ना। एक के बाद एक सब मरने लगे और वहाँ सब नष्ट हो गया, है ना। फिर कहानी में अंतरिक्ष यान को कितने आ, को किसने भेजा था और क्यों? मंगल की मिट्टी के विभिन्न नमूने इकट्ठे करने के लिए, है ना, कहानी में अंतरिक्ष यान को नासा द्वारा भेजा गया था। हमने अभी पढ़ा था ना अंत में, क्योंकि पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल पर इस बात का पता करना चाहते थे कि क्या मंगल पर भी पृथ्वी की तरह जीव सृष्टि का अस्तित्व है या नहीं है। ठीक है, नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन अजनबी से निपट निपटने के लिए कौन से तरीके सुझाते हैं और क्यों? अभी पढ़ा था ना हमने। नंबर एक ने क्या कहा था, यदि यान खुद ब खुद उतरते हैं तो उन्हें खाक करने की क्षमता हम में है। हाँ, तो उसने क्या, खाक करने की क्षमता हम में है। नंबर दो ने क्या कहा था, यंत्रों को बेकार कर देने में ही आ, जो कर देने में हमारी क्या है, खास वो है। तो उन्होंने क्या कहा नंबर दो ने कि यंत्रों को बेकार कर देने में खतरा भी है, इनके बेकार होते ही दूसरे ग्रहों के जो लोग हैं हमारे बारे में जान जाएंगे, इसलिए हमें उन पर नज़र रखनी चाहिए। फिर नंबर तीन ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि हमें अपना अस्तित्व छिपाए रखना चाहिए ताकि वह यह न जान पाए कि हमारे पास कोई महत्वपूर्ण चीज़ है, है ना। तो आप इसको अपनी कॉपी में करोगे। धन्यवाद।